Hello my cute viewers welcome back to our channel myself Gauri तो चलिए बिना देरी करते हुए माय स्वीट हार्ट की कहानी को स्टार्ट करते हैं।
Episode 26 couple dance. Janvi की बात सुन रुद्र तिरछा मुस्कुरा अपने एक बॉडीगार्ड से बोला, तुम्हें पता है ना क्या करना है? यस बॉस। बॉडीगार्ड बोला, अब आगे। रात का वक्त ब्लू मून क्लब। क्लब के सेंटर में सब लोग एक बड़े से सर्कल शेप में बैठे हुए थे। जानवी के राइट साइड में ईशा और लेफ़्ट साइड में प्रिया बैठी हुई थी और जानवी के ठीक सामने रुद्र बैठा हुआ था और उसी के राइट साइड में कबीर। रुद्र बिना एक भी पल के झपकाए अपनी जान को ही देखे जा रहा था। उसकी नज़र खुद पर महसूस हो जानवी को गुस्सा और चिढ़ मच रही थी। उसका मन कर रहा था कि वो अभी के अभी रुद्र की आँखें निकाल दे, लेकिन अफसोस वो रुद्र को नज़रअंदाज करने के अलावा कुछ और कर नहीं पा रही थी। वही खुद को नज़रअंदाज होता देख रुद्र अपने मन में बोला, बस कुछ और समय, इसके बाद तुम्हारी ये नज़रें सिर्फ और सिर्फ मुझ पर होगी स्वीट हार्ट। फिर उसी तरह जानवी को देख वो अपने बॉडीगार्ड से बोला, प्ले द म्यूजिक. अपने बॉस का ऑर्डर मिलते ही बॉडीगार्ड ने गाना चला दिया। इसी के साथ शुरू हो गई passing the plastic bottle game. नहीं नहीं, करेक्शन, जानवी को अपने करीब करने का गेम। गाना स्टार्ट होते ही सब लोगों ने एक एक करके बॉटल पास करना शुरू कर दिया। वही रुद्र जानवी को देखते हुए ही गेम खेल रहा था, जिसे महसूस हो अब जानवी को बहुत गुस्सा आ रहा था। वो गुस्से में रुद्र को अपनी आंखें दिखाती है। जानवी की गुस्सैल आंखें देख रुद्र अपने मन में बोला, जान, तुम्हारी गुस्सैल नजरें किसी दिन मेरी जान ले लेगी। इतना बोल वो बिना किसी की नजर में आए जानवी को देख एक आंख मारता है, जिसे देख जानवी सकपका जाती है और अपनी नजरें रुद्र से हटा यहाँ वहाँ देखती रहती है, जिसे देख रुद्र के चेहरे पर एक मुस्कान आ जाती है। इधर प्रिया वो प्लास्टिक बॉटल अपनी साइड वाली लड़की को पास करने वाली ही थी कि तभी गाना बंद होता है और वो प्लास्टिक बॉटल उसके हाथों में रह जाता है। ये देख प्रिया बुरा सा मुंह बनाते बोली, अरे यार इतनी जल्दी क्यों? तभी एक बॉडीगार्ड इसके सामने दो बाउल बढ़ाता है। प्रिया एक बाउल से चिट निकाल उस चिट को खोल कर पढ़ती है, प्रपोज समवन। फिर दूसरे बाउल से दूसरा चिट निकाल, जैसे वो उस चिट को खोल उस चिट में लिखे नाम को देखती है, उसके गाल टमाटर की तरह लाल हो गए थे। वो शर्माते हुए बोली, समीर। ये सुनते ही वहां मौजूद सबके मुंह से निकलता है, ओहो समीर, ओए होए।
इधर समीर को भी बहुत शर्म आ रही थी। उसकी साइड में बैठा हुआ उसका दोस्त उसके कंधे पर अपने कंधे से मारते हुए धीरे से बोला, ओए होए, आ रही है तेरी महबूबा। इसकी बात सुन समीर उसे आँखें दिखाते हुए बोला, चुप बैठ। इधर प्रिया धीरे धीरे चलते हुए समीर के पास पहुँचती है। फिर घुटनों के बल बैठ उसके तरफ़ प्लास्टिक बॉटल बढ़ा शर्माते हुए बोली, सिर झुका के तुमसे ये इकरार करती हूँ। समीर, मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ। ये सुनते ही वहाँ मौजूद सब लोग एक साथ बोलते हैं, ओहो समीर, आहा, अब रिप्लाई भी दे दीजिए। ये सुन समीर के चेहरे से तो मुस्कान जा ही नहीं रही थी। वो उसके हाथ से प्लास्टिक बॉटल ले अपने बालों पर हाथ फेर मुस्कुराने लगता है। वही प्रिया को भी बहुत शर्म आ रही थी। वो जल्दी से खड़ी हो उस सर्कल से बाहर निकल आती है। इधर रुद्र को ये सब बकवास देखने में कोई इंटरेस्ट नहीं था। वो तो बस अपनी स्वीट हार्ट को देखे जा रहा था। अब अपनी स्वीट हार्ट को जी भर के देखने का इतना अच्छा मौका वो अपने हाथों से कैसे गवाता? वहीं प्रिया के बाहर निकलते ही गेम फिर से शुरू हो गया। फिर एक एक कर सबकी बारी आती गई और एक एक कर सब सर्कल से बाहर निकलते गए। इधर जानवी के घर में पूनम जी जानवी को फ़ोन लगाते हुए खुद से बोली, नौ बजने वाले, लेकिन पता नहीं ये लड़की कब घर आएगी। बोलते वक्त पूनम जी लिविंग एरिया का पूरा चक्कर लगा रही थी। पूनम जी की बात सुन कोमल जी पूनम जी को सोफे पर बिठाते हुए बोली, आ जाएगी पूनम, पार्टी है, टाइम तो लगेगा ना, और इसके साथ ईशा भी तो है ना? हम्म? पूनम जी बोली, मानती हूँ जीजी, लेकिन एक फ़ोन तो कर सकती है ना, और जब मैं फ़ोन कर रही हूँ तो फ़ोन उठा नहीं रही है। एक तो वो स्कूटी भी लेके नहीं गई है, आते वक्त ऑटो नहीं मिली तो? मम्मा इतनी चिंता मत करो, दी आ जाएँगी। और ये मुंबई शहर है मम्मा, यहाँ ऑटो ना मिलना इम्पॉसिबल, और अगर नहीं भी मिली तो दीदी टैक्सी बुक कर लेंगे, सिंपल। सावी लिविंग रूम में आते हुए बोली, फिर अपनी मम्मा को पीछे से हक करते हुए बोली, और रही बात फ़ोन की, तो अब मम्मा आपको पता ही है ना पार्टीज में कितना लाउड म्यूजिक होता है, तो शायद दी को फ़ोन की आवाज़ सुनाई ना दिया हो। फिर बड़ी माँ की तरफ देख के बोली, है ना बड़ी माँ? हम्म बड़ी माँ बोली। लेकिन पूनम जी को जानवी की चिंता अब भी सताए जा रही थी। अब वो तो एक माँ है ना, और एक माँ के लिए अपने बच्चे हमेशा बच्चे ही रहते हैं, चाहे वो कितने ही बड़े हो जाएं। इधर सावी के रूम में टेबल पर रखा सावी का फ़ोन कंटिन्यूअसली बजे जा रहा था और इसी के साथ बढ़ रहा था विकी का गुस्सा। रूम में पहुंचते ही विकी ने तुरंत सावी को फ़ोन लगा लिया, लेकिन सावी ने फ़ोन नहीं उठाया। अब उठाती भी कैसे, वो तो रूम में थी ही नहीं। लेकिन ये बात विकी को कहाँ ही पता थी। उसने गुस्से में अपना फ़ोन बेड पर फेंकते हुए कहा, ये मेरा फ़ोन क्यों नहीं उठा रही? मुझे तुमसे बात करनी बेबी गर्ल, बाय हुक और बाय क्रुक।
इधर ब्लू मून क्लब में अब सिर्फ़ रुद्र, कबीर, जानवी, ईशा और एक लड़की बचे हुए थे। गेम फिर से शुरू होता है और इस बार बारी आती है ईशा की। उसने एक बाउल से चिट निकाल उस चिट को खोल कर पढ़ती है, Couple dance. फिर दूसरे बाउल से दूसरा चिट निकालती है। लेकिन खोलने से पहले वो एक नज़र कबीर को देखती है। पता नहीं क्यों, पर उसका दिल चाह रहा था कि उस चिट में कबीर का नाम ही हो। जैसे वो उस चिट को खोल उस चिट में लिखे नाम को देखती है, उसकी आँखें हैरानी से बड़ी हो जाती हैं। वो अपनी पलकें उठा सीधे कबीर को देखती है। ये देख कबीर अपने मन में बोला, ये मुझे ऐसे क्यों देख रही है? फिर हैरानी से बोला, कहीं इनकी चिट में मेरा नाम तो नहीं? कबीर। ईशा चिट में लिखे नाम को पढ़ते हुए बोली, ये सुनते ही कबीर गुस्से में अपनी आँखें बंद कर लेता है। उसे ईशा के साथ डांस करने में कोई इंटरेस्ट नहीं था। उसे तो ईशा को देख के ही इरिटेशन होती है। इधर ईशा अपनी चेयर से खड़ी हो सेंटर में आती है। वहीं कबीर भी मन मार कर चेयर से खड़े हो सेंटर में आता है। दोनों के सेंटर में आते ही एक रोमांटिक सॉन्ग प्ले होता है। गाना चलते ही कबीर ने अपना एक हाथ इसकी तरफ़ बढ़ाया। ये देख ईशा कबीर को देखती है, फिर उसके हाथ को थाम कबीर के थोड़ा करीब जाती है। इसके करीब जाते ही ईशा के दिल की धड़कनें काफ़ी तेज़ी से धड़कने लगती हैं। कबीर उसके हाथ को अपने कंधे पर रख फिर उसके दूसरे हाथ को पकड़ मूव करने लगता है। ईशा कबीर की आँखों में ही देख रही थी, लेकिन कबीर यहाँ वहाँ देख रहा था। वो उसकी आँखों में नहीं देख रहा था। ये देख ईशा उसे देखते हुए बोली, मेरी तरफ़ देखिए ना सर। इसकी बात पर कबीर कुछ रिएक्ट नहीं करता। वो बस उसी तरह अपनी नज़रें यहाँ वहाँ घुमा रहा था। That's it for today guys, मिलते हैं अगले एपिसोड में। Bye bye.